Hello everyone, this is Anjali Kushwaha and welcome back to my channel. आज Chapter-7 कर रहे हैं हम क्लास 11th का source documents and vouchers. चलिए देखते हैं source documents क्या होते हैं। Source documents is an evidence of transactions और event and are known as source document. देखिए बेटा, कभी जो भी हमारे बिजनेस से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस होते हैं या जो भी बिजनेस इवेंट्स होते हैं, वो क्या है, एक एविडेंस की तरह जो यूज़ किया जाता है वो क्या होते हैं, हमारे source documents होते हैं। इसे हम, अ, कभी-कभी क्या बोलते हैं, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स भी बोलते हैं। ओके, ये कितने टाइप्स के होते हैं ये देख लेते हैं पहले। देखिए, source document 7 टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट, cashmemo, इनवॉइस या bill, receipt, pay in slip, cheque, debit note and credit note. अब इन्हें हम डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट है cashmemo. Cashmemo क्या होता है? Cashmemo is prepared by the seller when goods are sold against cash. जब भी भी कैश में कोई भी सामान बिकता है तो इसे कौन प्रिपेयर करता है? सेलर प्रिपेयर करता है, जब वो अपने सामान को कैश में बेच देता है, सेल कर देता है। देखो, ये इस टाइप का एक बिल होता है जहाँ पे सीरियल नंबर लिखे होते हैं, डिस्क्रिप्शन होता है कि क्या लिया है, रेट होता है, अमाउंट होता है। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए 10 शर्ट्स हैं, कितने के? 1000 के, 10 लिए तो 10,000 हो गए। 2 साड़ी ली है, 1000 की पर साड़ी है, तो कितनी है क्वांटिटी? 2 है, तो कितने हो गए? 2000 हो गए। टोटल किया, उस पर हमारा क्या लगेगा? सी जी एस टी लगेगा, एस जी एस टी लगेगा, लगा दिया और उसके बाद टोटल ये आ गया। तो इस टाइप का एक स्लिप होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? cashmemo. ठीक है, जब भी कैश में आप सामान खरीदेंगे तो आपको सेलर क्या देगा? cashmemo देगा। आप देखिए इनवॉइस या बिल क्या होता है। A invoice or bill is prepared by the seller when the goods are sold on credit. जब भी भी क्रेडिट पे कोई भी सामान बिके, बेचेगा सेलर, तब वो क्या बनाएगा? इनवॉइस बनाएगा या बिल बनाएगा। क्यों? क्योंकि उसने क्रेडिट पे बेचा है, उधार पे बेचा है। और जब ये उधार हम चुकाएँगे तब हमें वो क्या देगा? रिसिप्ट देगा। जो भी हम सामान खरीदते हैं क्रेडिट पे, जब हम उसको पे कर देते हैं, सेलर को पे कर देते हैं, तब हमें क्या मिलता है? रिसिप्ट मिलता है। When cash और cheque is received from customer, customer से जब सेलर को कैश या चेक मिल जाता है तो वो क्या देता है? रिसिप्ट देता है। ठीक है, उसके बाद है fourth, pay in slip. Pay in slip बेटा बैंक में जब भी, भी आप डिपॉजिट करने जाते हैं कैश, तब पे इन स्लिप आप क्या करते हैं? फिल करते हैं। जितने भी बच्चे कभी गए होंगे बैंक तो उन्हें, उन्हें पता होगा, अगर नहीं गए हैं तो एक बार ज़रूर जाइए। जब भी, भी आप वहाँ डिपॉजिट करने जाएंगे कैश, तो आपको क्या करना होगा? एक पे इन स्लिप फिल करके और वहाँ पे क्या करना होता है, देना होता है अपने कैश को जब आप जमा करते हैं ना उसी के साथ। तो पेइंग स्लिप कहाँ पे यूज़ होता है, बैंक में। फिफ्थ देखो, फिफ्थ है चेक। चेक तो आप सबको ही पता होगा, फिर भी देख लेते हैं। Cheque is a document in writing drawn upon the bank with which the account is held and is payable on demand. जब भी, भी हम किसी को चेक देते हैं तो हम क्या करते हैं, हम अलाउ करते हैं अपने बैंक को कि वो पैसा क्या हो, उस इंसान को दे दिया जाए जिसे हमने चेक दिया है। करना होता है कि बैंक क्या करे, उसको पेमेंट दे दे, इसलिए वो क्या करता है, चेक देता है। डेबिट नोट क्या होता है? डेबिट नोट जब भी, भी आप कोई सामान परचेज करते हैं और उसमें कोई डिफेक्ट आ गया किसी भी कारण से, कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो आप जब आप परचेज को रिटर्न करते हैं तब क्या मिलता है, डेबिट नोट देते हैं। A debit note is made out evidencing that a debit has been made to the account of the party named in debit note. ठीक है, तब क्या मिल दिया जाता है, डेबिट नोट दिया जाता है। कब? जब आप परचेज रिटर्न करते हैं। ओके, आप देखो आगे नेक्स्ट है क्रेडिट नोट। क्रेडिट नोट कब मिलता है? जब आप सेल्स रिटर्न करते हैं। कोई भी सामान आपने सेल किया और जब सेल वापस आता है ना, जैसे हमने कोई भी सामान सेल किया है और बाई चांस कोई भी प्रॉब्लम हो उसमें, और उस प्रॉब्लम की वजह से जब वो सामान हमारे पास क्या आता है, वापस आता है, तो सेलर क्या देता है, सेलर के पास जब वापस आता है तो क्रेडिट नोट इशू होता है। Is made out evidencing that credit has been guaranteed to a debtor. Okay, तो हमारा अभी क्या हो गया, सोर्स डॉक्यूमेंट। अब हम देख रहे हैं vouchers. Vouchers क्या होते हैं? Vouchers सोर्स डॉक्यूमेंट से ही तैयार किए जाते हैं। पहले सोर्स डॉक्यूमेंट बनाते हैं, उसके बाद क्या बनता है, vouchers बनता है, जिसमें इस, ये कहाँ पे होता है, ये मोस्टली हमारे ऑफिस वगैरह में होता है। बिजनेस से रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं उसमें क्या बनते हैं, vouchers बनते हैं, जो डेबिट साइड और क्रेडिट साइड दोनों को ही बताता है। A voucher is an important document of financial accounting. Financial accounting में voucher क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है। Voucher in accounting is defined as a document used by the account department of an entity that contains documents related to an invoice. Okay, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है, जिसे क्या करना होता है, जो बनता कैसे है, सोर्स डॉक्यूमेंट्स को ही एविडेंस मान के, जो भी आपने सोर्स डॉक्यूमेंट बनाया है उसी के को एविडेंस मान के vouchers बनाए जाते हैं, और डेबिट और क्रेडिट इसमें क्या किया जाता है, दिखाया जाता है। ओके, देख, such evidence are source document, और जो एविडेंस होते हैं वो क्या होते हैं, सोर्स डॉक्यूमेंट होते हैं। On the basis of source document a voucher detailing the account that are debited और क्रेडिटेड इज प्रिपेयर्ड। जैसा कि मैंने बताया ये वही है। ओके, अब vouchers कितने टाइप्स के हैं ये देखते हैं।
देखिए वाउचर क्या है, टू टाइप्स के हैं। फर्स्ट सोर्स वाउचर, जिसे हम source documents भी बोलते हैं या सपोर्टिंग vouchers भी बोलते हैं। ठीक है, ये तीनों सोर्स डॉक्यूमेंट के ही नाम है। सोर्स डॉक्यूमेंट को ही सोर्स वाउचर बोलते हैं और सपोर्टिंग वाउचर बोलते हैं। इसके फीचर्स क्या है? It is a written document. ये क्या होता है? एक रिटन डॉक्यूमेंट होता है। It contains complete detail of of the transaction. किसी भी ट्रांजैक्शन की क्या होती है, इसमें कंप्लीट डिटेल होती है। It is a proof of transactions. ये प्रूफ होता है ट्रांजैक्शन का, जो भी ट्रांजैक्शन या, या और इवेंट हुए हैं, ये क्या है, उसका प्रूफ है। It is signed by the maker, और ये इस पे क्या होता है, मेकर का साइन होता है। ओके, सेकंड है अकाउंटिंग वाउचर। देखिए, accounting voucher is a written document containing an analysis of business transaction. Business transaction को एनालिसिस करने के बाद जो वाउचर तैयार किया जाता है वो क्या होता है, अकाउंटिंग वाउचर होता है। इसके फीचर्स क्या होते हैं, ये भी रिटर्न डॉक्यूमेंट है। ये, ये कैसे प्रिपेयर्ड होता है, इसका बेसिस क्या होता है, सोर्स डॉक्यूमेंट। जो भी सोर्स डॉक्यूमेंट होता है वो क्या होता है, इसका बेसिस होता है। It is prepared on the basis of evidence, that is source document. It is an analysis of transactions. जो भी ट्रांजैक्शंस हुए हैं उनको एनालिसिस करने के बाद होता है। In the case of cash और बैंक vouchers, कैश और बैंक के मैटर में जो कैश और बैंक में जो vouchers होते हैं उसे क्या करते हैं हम, इट इज रिसिप्ट। उसे क्या बोलते हैं, रिसिप्ट बोलते हैं। ओके, आप देखते हैं कि अकाउंटिंग के, अकाउंटिंग vouchers के कितने टाइप्स हैं और उनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे। Types of accounting vouchers. Accounting vouchers भी क्या है, टू टाइप्स के हैं, कैश वाउचर और नॉन कैश वाउचर, जिसे हम ट्रांसफर vouchers भी बोलते हैं। Cash voucher refer to the vouchers prepared at time of receipt और पेमेंट ऑफ कैश और चेक। जब भी कैश में आप पेमेंट करते हैं या रिसीप्ट करते हैं या चेक में पेमेंट करते हैं रिसीप्ट करते हैं, तब आपको क्या मिल, तब क्या बनता है, कैश वाउचर बनता है। और कैश वाउचर कितने टाइप का है, टू टाइप का, क्रेडिट वाउचर और डेबिट वाउचर। क्रेडिट वाउचर कब प्रिपेयर होता है, जब कैश रिसीव्ड हो जाता है। और डेबिट वाउचर कब प्रिपेयर करते हैं, जब हम पेमेंट करते हैं। जब पेमेंट होता है तब हम क्या करते हैं, डेबिट वाउचर प्रिपेयर करते हैं। अब इसके एग्जाम्पल देख लो। क्रेडिट वाउचर का एग्जाम्पल क्या होगा, आपने सेल किया गुड्स, फिक्स एसेट्स को सेल किया, इन्वेस्टमेंट सेल करी है, रिसिप्ट मिला आपको डेटर की तरफ से या विड्रॉल किया है। जो भी पेमेंट कैश में हुए हैं और कैश में पेमेंट रिसीव्ड हुई है, जो भी पेमेंट आपको कैश में रिसीव्ड होती है वो क्या होती है, क्रेडिट वाउचर। और डेबिट वाउचर क्या होते हैं, जब आप पेमेंट करते हो, जैसे एक्सपेंसेस हो गया, एक्सपेंसेस को क्या किया आपने, पे किया, परचेज किए हैं, यहाँ पे पेमेंट करी आपने, फिक्स एसेट्स को परचेज किया, डिपॉजिट इनटू बैंक, बैंक में डिपॉजिट कर दिया, ड्राइंग्स किए, ये सब क्या है हमारे डेबिट vouchers के एग्जाम्पल हैं। ठीक है, अब नॉन कैश देख लो जल्दी से। नॉन कैश और transfer voucher prepared for transaction not involving cash, cash इसमें इन्वॉल्व नहीं होता। Non cash vouchers are prepared for the transactions of credit sales और क्रेडिट परचेज या गुड्स रिटर्न एक्सेट्रा, ये सब किस में आएंगे, नॉन कैश वाउचर और ट्रांसफर वाउचर में। ठीक है, इसके एग्जाम्पल देख लो, इनवॉइस हो गया, बिल हो गया, डेबिट और क्रेडिट नोट्स, ये सब क्या है, नॉन कैश वाउचर के एग्जाम्पल्स हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। ओके, एक बार ये पूरा देख लो, देखिए।